जम्मो कश्मीर को जल्द ही पहले की तरह पूर्ण राज्य बनाया जाएगा जबकि लद्दाख जो है वो एक केंदर शाश्यत प्रदेश ही रहेगा केंदर सरकार ने सुप्रीम कोट में मंगलवार को ये जवाब दिया है जम्मो कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने के फैसले को चुनोती देने वाली 23 आचिकाओं पर मंगलवार यानि 29 अगस्त को बारवे दिन भी सुनवाई जारी रही सुनवाई के दोरान चीफ जसिस दीवाई चंडर चूर ने केंदर सरकार से पूछा कि जम्मो कश्मीर में चुनाव कब होंगे और राज्य का दरजा उसे कब वापस मिलेगा इस पर सॉलिसिटर जनरल तुशार महता ने कोड को बताया कि सरकार से निर्देश मिला है कि लद्दाख स्थाई रूप से केंदर शाशित प्रदेश रहेगा जबकि जम्मो कश्मीर अस्थाई रूप से ही मौजूदा इस्थिती में रहेगा केंदर शाशित प्रदेश, लद्दाख के करगिल और लिहे में स्थानी निकाह के चुनाव भी होने है सॉलिसिटर जनरल ने ग्रहो मंत्री अमित शाह के लोक सभा में दिये गए जवाब का भी हवाला दिया जसमें अमित शाह ने कहा था कि जम्मू कश्मीर में स्थिती सामाने होते ही पूर्ण राजय का दर्जा बहाल कर दिया जाएगा सरकार को इसमें कोई आपत्ती नहीं है वहीं जम्मू कश्मीर में विधान सभा चुनाव को लेकर सरकार 31 अगस्त को बताएगी सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि सम्विधा निर्माताओं ने कभी भी अनुच्छे 370 को स्थाई रूप में लाने का इरादा नहीं किया था इसके साथ ही उन्होंने कहा कि सीमावर्ती राजय होनी की वजह से विशेश राजय का दर्जा बहाल करने की दलील भी दचर है क्योंकि जम्मू कश्मीर एकलोता सीमावर्ती राजय नहीं है इस दुरान CGI ने सीधे पूछा कि सरकार जम्मू कश्मीर में चुनाव कब करा रही है CGI ने सॉलिसिटर जनरल तुशार महता से वो कानून दिखाने को भी कहा कि उन्हें जहां से राजय के पुनरगठन की शक्ती मिली है इस पर सॉलिसिटर जनरल ने अनुछे तीन के हवाले से बताया कि संसद को किसी राजय की सीमा तै करने और केंदर शाषित प्रदेश बनाने के अधिकार है CGI ने पूछा आपने एक ही केंदर शाषित प्रदेश क्यों नहीं रहने दिया जम्मू कश्मीर और लगठाख दो क्यों बनाए इस वरान जस्तिस संजय किशन कॉल ने पूछा कि अगर आप लगठा को अलग किये बिना पूरा ही केंदर शाषित प्रदेश बनाते तो इसका क्या असर होता इस पर सॉलिसिटर जनरल तुशार महता ने कहा कि पहले अलग करना अनिवारे और अपरिहारे है असम और तृपरा को भी पहले अलग कर केंदर शाषित प्रदेश ही बनाया गया था एक स्टेट को केंदर शाषित प्रदेश नहीं घोशित किया जा सकता अब हम आपको इस पूरे मामले का एक ब्रीफ बैगरांड बता देते हैं दरसल केंदर सरकार ने अगस्त 2019 में जम्मू कश्मीर को विशीश अधिकार देने वाला अरुचे 370 वापस ले लिया था इसी के साथ जम्मू कश्मीर को दो केंदर शाषित राज्यों जम्मू कश्मीर और लगदाख में विभाजित कर दिया गया था केंदर सरकार के आर्टिकल 370 हटाने के फैसले के खिलाव सुप्रीम कोर्ट में 23 आर्चिकाएं दाखिले की गई जिस पर मंगलवार को 12 दिन भी सुनवाई जारी रहे सुनवाई करने वाली बेंच में चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड के अलावा जस्टिस संजय किशन कॉल, जस्टिस संजीव खन्ना, जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस सूरिकान शामिल है इस सुनवाई से जुड़ी हर अपडेट हम आप तर पहुंचाते रहेंगे आपकी इस मुद्दे पर जो भी राय है वो हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा मेरा नाम है विकास वर्मा, देखते रहें दिल्ला लड़ाव, शुक्रिया